क्या शुरू हो गया साउथ और बॉलिवुड में घमासान? क्या बॉक्स ओफिस पर साउथ की आंधी से मच गई है बॉलिवुड में खलबली? क्या तूटने लगा है बॉलिवुड का सब्रे? इस सवाल उठने लगे है अजे देवगन की एक ट्वीट के बाद अजे ने ये ट्वीट कंणर आक्टर किच्चा सुधीब के एक बयान पर दिया किच्चा सुधीब ने एक इंटर्विव में ये कहकर कि हिंदी अब राष्ट भाषा नहीं है एक बवाल खड़ा कर दिया इसके बाद बॉलिवट के सिंगर मजे देवगन ने ट्वीट कर किच्चा सुधीब को घेरा फिर दोनों के बीच ट्वीट का सिलसला शुरू हुआ दोनों के बीच का ट्वीट वॉर हम आपको आगे दिखाएंगे पर सबसे पहले समझने की जरूरत है कि सब कुछ कब हो रहा है ये तब हो रहा है जब बॉलिवुड में साउथ की फिल्मों को लेकर काफी खलबली है साउथ के साथ साथ हिंदी बेल्ट में भी बॉक्स ओफिस पर साउथ की फिल्मों का कबज़ा हो चुका है पहले बहुबली ने सब का ध्यान की जा फिर पुश्पा का राज चलने लगा फिट्रपला ने बॉक्स ओफिस पर कबज़ा किया और अब केजेएफ टू भी रिकॉर्ड्स पर रिकॉर्ड्स तोड़ रही है साउथ की फिल्मे और उनके स्टार्स का क्रेज बढ़ता जा रहा है सिर्फ साउथ तक सीमित रहने वाले कैई स्टार्स अब हिंदी बेल्ट में काफी पॉपिलर हो गए है ऐसे में बॉलिवूड को काफी नुपसान हो रहा है साउथ की फिल्मों के आगे बॉलिवूड की कई फिल्में टिक नहीं पाई बॉलिवूट फिल्मों पर सौट की फिल्मों की इसी सफलता पर कंदर राक्टर किच्चा सुधीप ने एक इंटरवीव में अपनी राए भी रखी किच्चा सुधीप ने इंटरवियो में कहा था कि पैन-IGNDIA फिल्में कंदर में बन रही है मैं इस पर एक छोटा सा करेक्शन करना चाहूंगा हिंदी अब नाशनल लैंग्विज नहीं रह गई है आज बॉलिवुड में पैन इंडिया फिल्में की जा रही है वे तेलगू और तमिल फिल्मों का रिमेक बना रहे हैं इसके बाद भी स्ट्रगल कर रहे हैं आज हम वे फिल्में बना रहे हैं जो दुनिया भर में देखी जा रही है किच्चा सुदीप का ये बयान काफी वारल हुआ किच्चा के इस बयान पर बॉलिवुड से अजे देवगर ने ट्वीट कर लिखा किच्चा सुदीप मेरे भाई आपके अनुसार अगर हिंदी हमारी राष्ट भाषा नहीं है तो आप अपनी मात्री भाषा की फिल्मों को हिंदी में जब करके क्यों रिलीस करते हैं हिंदी हमारी मात्री भाषा और राष्ट भाषा थी है और हमेशा रहेगी जनगनमन अजे के इस ट्वीट के बाद किच्चा सुधीप ने अपने बयान को गलत तडीके से लिये जाने के बारे में ट्वीट कर लिखा की हेलो अजे देवकन सर मैंने ये बात दूसे संदर्ब में कही थी आप जैसा समझ रहें बात उससे पूरी तरह लग है जब हम मिलेंगे तब मैं आप से चर्शा करूँगा कि मैंने वो बयान क्यों दिया था ये किसी को हट करने उकसाने या कोई बहस शुरू करने के लिए नहीं था मैं ऐसा क्यों करूँगा सर किच्चा सुधीप ने इसके बाद अजे के लिए एक और ट्वीट किया किच्चा सुधीप ने अगले ट्वीट में लिखा कि किच्चा सुधीप ने अजे के ट्वीट पर एक और ट्वीट किया किच्चा ने लिखा कि और अजे सर आपने जो हिंदी में मेसेच लिखा है वो मुझे समझ में आया ऐसा सिर्फ इसे लिए क्योंकि हम सभी हिंदी का सम्मान करते हैं प्यार करते हैं और हिंदी को सीखा है बुरा मत मानिएगा सर मैं सोच राता कि अगर मेरा जवाब कंणर में होता तो क्या स्थिती होती क्या हम भी भारत के नहीं है सर आजे के ट्वीट पर जहां कंणर स्टार किच्चा सुरीप ने अपनी सफाई दी तो वहीं आजे भी एक ट्वीट के जरी इस बात को खत्म करते हुए नजर आए आजे ने आखरी ट्वीट में लिखा कि हेलो किच्चा आप दोस्त हैं गलत फैमी दूर करने के लिए धन्यवाद मैं हमेशा से पूरी फिल्म इंडस्री को एक ही मानता हूँ हम सभी भाषाओं का सम्मान करते हैं और उमीद करते हैं इस सभी हमारी भाषा का भी सम्मान करें शायद ट्रांसलेशन में कुछ कमी थी अजे के बाद सुरीप ने एक आखरी ट्वीट कर इस विवाद को खत्म किया किच्चा सुदीप ने अपनी आखरी ट्वीट में लिखा कि ट्रांसलेशन और इंटर्प्रेटेशन किसी का अपना दृष्टी कोण हो सकता है सर इसलिए ये माईने रखता है कि पूरे मामले को जाने बिना रियाक्ट नहीं करना चाहिए इसके लिए मैं आपको जिम्मिदार नहीं मानता अजे सर पर शायद ये मेरे लिए खुशी के बात होगी अगर आपनी ये ट्वीट किसी क्रियेटिव काम को लेकर किया होता आपको प्यार और आदर क्यार किच्चा सुदीब के इस ट्वीट के बाद भले ही इन दोनों स्टास के बीच कोई ट्वीट देखने को नहीं मिला पर आजे के इस बयान को बॉलिवूड और साउथ के बीच घमसान के तौर पर देखा जा रहा है इस मुद्धे पर माहौल लगतार गर्मा रहा है केजी अफटू से क्लाश टालने के बावजूद अज्जय से कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई ऐसे में अजे के इस बयान को बॉलिवूड वर्सेस साउथ देखा जा रहा है अजे के इस बयान के बाद उन्हें काफी ट्रोल किया जा रहा है तो क्या सच में बॉलिवूड फिल्मों के खराब परफॉर्मेंस से जुड़ा है अजे का ये रियाक्शन क्या किच्चा सुदीब के हिंदी वाले बयान पर नराज अजे की ये सिर्फ रियाक्शन है अजे के स्ट्वीट के पीछे कारण जो भी हो गौरतलब है कि शुकरवार को अजे के फिल्म रंवे 34 रिलीस हो रही है ऐसे में अजे का ये बयान फिल्म पर कितना सच डालेगा ये देखने वाली बात होगी